नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो पे आज हम बात करने वाले हैं RRB NTPC 7th phase का एग्जाम जो है कब तक हो सकता है और इसके एडमिट कार्ड कब तक जारी हो सकते हैं। बहुत बड़ा सवाल है दोस्तों। हर दिन देख रहे हैं ना आप, किसी न किसी आरआरबी से अगर बात भी की जाती है तो वहाँ के जो स्टाफ हैं बताते हैं एग्जाम जल्दी होगा, लेकिन कोई भी ऑथेंटिक अभी न्यूज ऐसी नहीं आई है ऑफिशियल कि जिससे ये कन्फर्म हो जाए कि आपका एग्जाम जो है कब तक होगा, ठीक है ना। हर दिन कहीं ना कहीं अब देखिए अजमेर राजस्थान पत्रिका है, वो भी कभी ना कभी कुछ ना कुछ छापता रहता है कि अब कोरोना हो रहा है कम, जल्दी से परीक्षाएं होगी। अरे होंगी, लेकिन कब होंगी? ऑफिशियल नोटिस आना चाहिए ना। पेपरबाजी से कब तक काम चलेगा? आप पेपर में कुछ भी छाप देते हैं, क्या वो जरूरी नहीं होता ना कि जो पेपर में छप गया तो हंड्रेड परसेंट सही हो और उसी तारीख पे आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाए। अब देखिए रेलवे तो हमेशा झूठ पे झूठ बोलता चला आ रहा है। आप देख रहे हैं जब इन्होंने 2019 में वैकेंसी निकाली तो 2020 में जब कोरोना आया ना, तो जब ये पेपर नहीं करवा रहे थे तो इसके लिए बहुत बड़े स्तर पर आपका ये ट्विटर कैंपेन चलाया गया। तब रेलवे ने अपनी सफाई दी कि कोरोना की वजह से हम पेपर नहीं करवा पाए थे। देख लीजिए ना, कोरोना 2020 में आया था, पेपर की एग्जाम कराने का 2019 में ही बताया गया था, बट इन्होंने पेपर नहीं करवाया था। तो इस तरीके से ये कितना झूठ बोलते हैं आप उम्मीद नहीं कर सकते हैं। इसके बाद अभी देखिए सेवेंथ फेज का एग्जाम बचा हुआ है। अभी रेलवे के चेयरमैन के पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था तो उसमें क्या बोले थे कि सेवेंथ फेज एग्जाम हो चुका है। आप समझ लीजिए, मतलब सेवेंथ फेज एग्जाम हो चुका है जबकि सिक्स फेज तक हुआ है। उनको यही नहीं पता है कि सिक्स फेज तक हुआ है कि सेवेंथ फेज। तो आप जब बड़े स्तर के आप चेयरमैन हैं, आपको ये नहीं पता है कि कौन से एग्जाम बचा हुआ है, तो आप किसी कर्मचारी रेलवे के स्टाफ से आप उम्मीद रखते हैं कि आप वो सही बताएंगे? आपको विश्वास नहीं होता। इस वीडियो पे आप आगे देख सकते हैं।
उसमें करीब करीब मैं कहता हूं एक करोड़ के ही करीब लोगों ने एग्जाम अपीयर हो चुके हैं सात फेजेस में। लास्ट का जो फेज था ये मई और जून वाला, ये अफेक्ट हो गया because of the Covid.
इस तरीके से दोस्तों आपने देख लिया ना कि रेलवे चेयरमैन ने क्या बोला है कि सेवेंथ फेज का एग्जाम हो चुका है, समझ रहे हैं ना। मतलब अब आप उम्मीद रख सकते हैं कि सिक्स फेज तक हुआ है। तो यही सब चलता आ रहा है, लेकिन कोई भी अभी ऑफिशियल ऑथेंटिक न्यूज नहीं आई है। और देखिए रेलवे जो है बिल्कुल सो गया, ये तो कंफर्म है। रेलवे देखिए कभी मूड पे एक्टिव रहा ही नहीं पेपर को लेकर, और यहाँ पर स्टूडेंट रात दिन मेहनत करता है, उसके बाद रिजल्ट क्या मिला? कुछ भी नहीं मिला। वो एग्जाम को लेकर इतना ज़्यादा परेशान है, पढ़ाई को लेकर भी परेशान होगा, क्योंकि पढ़ाई तो देखिए वैसे भी कुछ पता ही नहीं चल रहा है एग्जाम कब तक होगा कब तक नहीं होगा। तो अगर ये बता दिया जाए कि इसका जो पेपर होगा सेवेंथ फेज का आपका इतने तारीख से होगा, लेकिन दोस्तों याद रखिएगा इसका जो सेवेंथ फेज का एग्जाम है ऐसा नहीं है कि कल से पेपर हो रहा, परसों या दो दिन बाद पेपर हो रहा तो आपको आज बता दिया जाएगा। कम से कम आपको 10 से 15 दिन का समय मिलेगा बीच में। आप दिमाग में बिल्कुल बैठा लीजिए बात, ऐसा नहीं है कि तुरंत अटेंडम आपको परीक्षा के लिए बुला लिया जाएगा।
10 से 15 दिन पहले आपको मतलब अनाउंस कर दिया जाएगा, बता दिया जाएगा, नोटिफिकेशन वगैरह जो भी ऑफिशियल आ जाएगा, उसी के बाद आपका एग्जाम होगा। अब देखिए एग्जाम कराने के लिए ये सब पहले से पता करेंगे ना सेंटर पे कि एग्जाम में व्यवस्था करनी पड़ेगी, तो हो सकता है कि रेलवे का प्रोसेस चल रहा होगा अंदर ही अंदर, अभी कोई ऐसा जानकारी नहीं है सटीक कि क्या हो रहा है, लेकिन जिस तरीके से कोरोना कम हो रहा है तो पॉसिबिलिटी है कि आपका एग्जाम जो है इसी, अगर मान लीजिए कि ये अगर फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक के अंदर अगर अनाउंस कर देते हैं तब भी आपका 10 से 15 दिन बाद ही परीक्षा कंडक्ट होगी। तो हो सकता है इसी महीने के लास्ट तक आपका, जुलाई के महीने के लास्ट तक आपका एग्जाम हो जाएगा। और मुश्किल का ये दो या तीन, तीन चार दिन के अंदर आपका एग्जाम ये जो है सेवेंथ फेज का ख़त्म हो जाएगा। और जैसे ये ख़त्म होगा उसके 10 से 12 दिन बाद, 15 दिन बाद आपका जो ग्रुप डी का एग्जाम है स्टार्ट हो जाएगा। तो बट ये है कि रेलवे कितना एक्टिव है इस पेपर को लेकर और कितना सीरियस है, क्योंकि देखिए जब तक रेलवे नहीं चाहेगा ना, क्योंकि रेलवे अब बहुत इसका काम तो देख ही रहे ना कितना ढीला काम चल रहा है। तो यहाँ पर ये तो अगर नहीं कराते हैं तो सभी जितने भी बड़े यूट्यूब चैनल है ना उनको आगे आना पड़ेगा। और ट्विटर कैंपेन, देखिए पिछली बार भी ट्विटर कैंपेन चलाया गया तभी ये लोग परीक्षा करवाए थे। तो ये तो एक ऑप्शन है कि आप ट्विटर कैंपेन कराइए बड़े स्तर पर, ऐसा नहीं कि छोटे स्तर पर करा रहे, कुछ पता ही नहीं चलेगा। जब तक वो मान लीजिए ट्रेंडिंग में नहीं जाएगा ना तब तक कोई नहीं सुनने वाला है। और यहाँ तक कि पेपर के लिए भी स्टूडेंट मेहनत करे, एग्जाम के लिए मतलब सब कुछ स्टूडेंट करे, रेलवे कुछ करना ही नहीं चाहता है। तो यहाँ पर देखिए अभी कुछ भी ऐसा नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि ये जल्द ही हो सकता है, क्योंकि जिस तरीके से कोरोना कम है, अगर रेलवे अगर ये प्रोसेस चला रहा होगा तब। और चलिए ज़्यादा भी तब भी टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि कोरोना अगर कम होगा तो रेलवे से भी पूछा जाएगा ना हमने पेपर क्यों नहीं करवाया है। तो फिर भी दोस्तों आप बिल्कुल परेशान मत होइए, अपनी पढ़ाई तो देखिए रख, जारी रखना ही पड़ेगा, मजबूरी है और क्या किया जा सकता है, है ना। सिर्फ वीडियो बना के आपको बताया जा सकता है, जो चीज़ें मतलब रियलिटी वही हम बताते हैं, बिल्कुल हकीकत चीज़ें हैं। तो आप पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए और देखिए कि हो सकता है लास्ट इसी महीने तक आपका पेपर जो है इसका हो जाएगा। तो देखिए ग्रुप डी का कोई टेंशन नहीं है इसके चक्कर में, पता है ना जैसे कहते हैं ना गेहूं के साथ घुन पिस जाता है, वैसे ही एनटीपीसी के साथ कौन सा ग्रुप डी पिस रहा है। ये अगर पेपर हो गया होता ना लास्ट फेज वाला पूरा फाइनल, तब तक ये कटाप पटाप रिजल्ट वगैरह सब कुछ आ गया होता, अब सिर्फ ग्रुप डी का बचता। इसके चक्कर में ग्रुप डी भी हमारा पेंडिंग में पड़ा हुआ है। तो आप दोस्तों बिल्कुल परेशान मत होइए और जैसा भी कोई ऑफिशियल आएगा, अभी फिलहाल कोई ऑफिशियल नहीं आया, आपको हम क्या बता दें किस तरीके से है। बाकी रेलवे का हमने आपको बता दिया है ना कि इतना ये झूठ पे झूठ बोलते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अगर कोई और भी क्यूरीज वगैरह हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिर भी आप हिम्मत रखिए और जो भी होगा अच्छा ही होगा। आप देख लीजिए, अपने हाथ में है नहीं ना कि हर चीज़ें की जा सकती हैं, ये तो ट्विटर कैंपेन चला जाए बड़े स्तर पे। तो ठीक है दोस्तों, आज यही तक रखते हैं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।